हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। स्वागत है आपका आपके अपने ही चैनल FANTASY TADKA में। तो गाइस, इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं मैं अपना फैंटेसी टीम ड्रीम 11 का टीम, और एक नहीं पूरा दो टीम दूंगा। और गाइस आपको बताना चाहूँगा, इन्वेस्टमेंट के मामले में काफ़ी रिस्की ये मैच रहेगा अगर आप स्मॉल लीग खेल रहे हो तो। अगर आपको ग्रैंड लीग खेलना तो आप ग्रैंड लीग इस मैच में ज़्यादातर खेलिए, ये मैं पर्सनली आपको सलाह दे रहा हूँ, ठीक है। क्योंकि मैच खेला जाएगा यहाँ पे गुजरात में, अहमदाबाद में। और आपको बताना चाहूँगा जो विकेट है काफ़ी अच्छी खासी रहेगी बैटिंग के लिए, और पेसर्स को थोड़ी ज़्यादा हेल्पफुल विकेट रहती है। मैच खेला जाएगा गुजरात वर्सेस मुंबई के बीच में। और इस मैच की क्या हमारी टीम रहेगी, ग्रीन को हम सीवीसी बनाएंगे नहीं बनाएंगे, सारा कुछ हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं, तो प्लीज़ वीडियो को पूरा ध्यान से देखिएगा। उससे पहले गाइस आपको बता दूं, अगर आप टेलीग्राम पे नहीं हो तो टेलीग्राम पे जुड़ जाइए, क्योंकि यहाँ पे आपको सारा कुछ, तो अगर टेलीग्राम पे आपने जुड़ जाना है, क्योंकि यहाँ पे आपको पूरी इन्फॉर्मेशन दी जाती है, कौन खेलने वाला कौन नहीं खेलने वाला। अगर मैं टीम में अपडेट करता हूँ जिसके चांस ना के बराबर है तो आप टेलीग्राम पे जुड़ सकते हो। मान लो अगर टीम में अपडेट करा तो ही मैं चेंज करूंगा, नहीं तो मैं सेम टू सेम जो आपको अभी मैं टीम दूंगा ना, इसी के साथ मैं प्ले करने वाला हूँ। और दोनों टीम्स को मैं मल्टी एंटर करूंगा। अगर मैं थ्री मेंबर फोर मेंबर कोई भी मेंबर खेलूँ तो मैं दोनों टीम जो भी मैं आपको दूंगा, जैसे स्मॉल लीग की ग्रैंड लीग की, सेम टू सेम मैं उन्हीं से प्ले करने वाला हूँ। तो आप जाइए हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करें, वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो गाइस बात करें यहाँ पे दोनों टीम्स की पॉसिबल playing 11 की, उसके बाद बात करेंगे हमारा क्या ड्रीम 11 का टीम रहने वाला है। तो मैच खेला जाएगा यहाँ पे अहमदाबाद में, नरेंद्र मोदी स्टेडियम में। यहाँ की जो विकेट है वो आपको बता दूँ बैटिंग विकेट है, थोड़ा बहुत यहाँ पे स्पिनर्स को हेल्पफुल विकेट रहती है सेकंड इनिंग में। बाकी लास्ट के तीन मैचेस की बात करें तो 20 विकेट यहाँ पेसर्स को मिला है और स्पिनर्स को 15 विकेट मिला है। बाकी फैंटेसी टीम जो हमारा फाइनल रहेगा वो लेने के लिए आपको हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। 17,200 से ज़्यादा आपको यहाँ पे जनता दिखेगी, तो मिस नहीं करना है, आपने हमारा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करना है। वीडियो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा। तो बात करेंगे इस गुजरात पॉसिबल playing 11 की, रिद्धिमान साहा के साथ ओपन करेगा गिल। अब गिल लास्ट मैच में जीरो पर आउट हुआ है, उससे पहले 45 और सतासठ रन की इनकी पारियां हैं, बहुत बड़ा खिलाड़ी है। और गिल मेरा कैप्टन रहेगा स्मॉल लीग की टीम में, ठीक है। मैं ग्रीन को कैप्टन नहीं बनाऊंगा, ये मेरा पर्सनल रिस्क रहेगा। रिद्धिमान साहा सैंतालीस चार तीस रन की पारी खेली है। रिद्धिमान साहा का अगर आप एवरेज देखोगे सैंतीस का एवरेज है, 410 रन है, हेड टू हेड 15 मैचेस खेले हैं मुंबई के खिलाफ। मुंबई के खिलाफ लड़का बहुत बढ़िया खेलता है। हालांकि वेन्यू पे चार में इक्यावन है, बारह का एवरेज, वेन्यू पे कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं है, लेकिन अगेंस्ट मुंबई काफ़ी अच्छा खेलता है। गिल की बात करें लास्ट मैच में जीरो पर गया, उससे पहले पैंतालीस सतासठ करे हैं और हेड टू हेड में इन्होंने आठ मैच खेले हैं, 218 रन है, 27 का एवरेज है। और छः मैचेस वेन्यू पे खेले हैं, उसमें 244 रन है। तो वेन्यू पे और हेड टू हेड में दोनों पे इनका रिकॉर्ड काफ़ी बढ़िया है। और आज पूरे पूरे चलने के चांस रहेंगे शुभम गिल, क्योंकि सामने जोफ्रा को अगर छोड़ दें कुछ खास फास्ट बॉलिंग इनकी नहीं है।
बात करें नंबर थ्री की तो नंबर थ्री पे आएगा हार्दिक पांड्या, जिन्होंने हेड टू हेड में एक ही मैच खेला, चौबीस रन बनाए हैं और एक्स खिलाड़ी है मुंबई इंडियंस का, और वेन्यू पे तीन में सत्तर रन है, तेईस का एवरेज, चार विकेटें हैं। और लास्ट के तीन मैचेस अगर आप देखोगे छियासठ, अट्ठाईस, आठ रन की पारियां और एक विकेट इनको मिला है। अभिनव मनोहर तीन रन बनाए लास्ट में, उससे पहले सत्ताईस, चौदह किए, हेड टू हेड खेला नहीं है, वेन्यू पे दो में इक्कीस रन है। विजय शंकर ने दो में नब्बे किए हैं वेन्यू पे, बाकी हेड टू हेड छः मैचेस खेले, एक सौ चार रन है, छब्बीस का एवरेज, दो विकेटें इनको मिली हैं। जैसे अब ये हैदराबाद की तरफ से खेलता था, बहुत सारी टीम की तरफ से खेला है विजय शंकर, तो मुंबई के खिलाफ इन्होंने छः मैचेस खेले हैं अभी तक, इनमें ठीक ठाक इनका परफॉर्मेंस रहा है। बाकी दस, तिरसठ और उनतीस रन की पारियां हैं। डेविड मिलर छः रन, छियालीस रन, सत्रह रन और हेड टू हेड में इनका भी रिकॉर्ड काफ़ी ज़बरदस्त था। अगर आप देखोगे तेरह मैचेस खेले हैं, तेरह में उनतालीस का एवरेज है और रन की बात करें तो दो सौ सत्तर रन है इन्होंने, वेन्यू पे तीन मैचेस हैं। राहुल तेवतिया लास्ट के तीन मैच में दो, एक, नौ डॉट पाँच, इनका तो कुछ खास परफॉर्मेंस रहा नहीं है और वैसे भी स्मॉल लीग में हम नहीं लेंगे, इनका पता नहीं है कब बॉलिंग करे कब बैटिंग करे। बाकी राशिद खान ग्यारह में बारह विकेट है, हेड टू हेड जब मुंबई के खिलाफ खेला है, चार में आठ विकेट यहाँ पे वेन्यू पे है, काफ़ी बढ़िया खिलाड़ी है, नो डाउट हर मैच में विकेट लेता है। लास्ट के तीन मैचेस में इनको चार विकेट मिला। मोहम्मद शमी लास्ट के तीन मैचेस में चार विकेट लिए है, हालांकि लास्ट मैच में विकेटलेस रहा लेकिन एक ओवर मेडन डाला था। ग्यारह में बारह विकेट हेड टू हेड है, वेन्यू पे भी सात में नौ विकेट निकाल चुका है। नूर अहमद लास्ट में डेब्यू हुआ, अच्छा खिलाड़ी है, दो विकेटें निकाली, काफ़ी इकोनॉमी से गेंदबाजी उन्होंने करी थी और इनका स्पेल था और मोहित शर्मा का स्पेल था कि इन्होंने लखनऊ को एक लो टोटल डिफेंड करा करा था लखनऊ के सामने। बाकी वेन्यू पे एक में एक विकेट है, मोहित शर्मा एक में विकेट नहीं मिला, सोलह में तेईस रन, सोलह में मैचेस खेले हैं, तेईस विकेट है भाई मोहित शर्मा का। मोहित शर्मा बहुत अच्छा खिलाड़ी है, मोहित शर्मा काफ़ी एक्सपीरियंस प्लेयर है और मोहित शर्मा मुंबई के खिलाफ बहुत ही तगड़ा रिकॉर्ड रखता है। सोलह मैचेस खेले हैं, तेईस विकेट मायने रखता है बंदे का रिकॉर्ड, आप यहाँ पे देख सकते हो। हालांकि इनका पता नहीं है कब इनको ओवर इनका कट जाए। बात करें स्टार्टिंग ओवर की तो स्टार्टिंग ओवर मोहम्मद शमी और मोहित शर्मा डालेंगे, हार्दिक पांड्या भी स्टार्टिंग ओवर डालता है, बाकी डेथ में ये दोनों डालने वाले हैं। बात करें मुंबई इंडियंस की तो यहाँ पे रोहित शर्मा, ईशान किशन दोनों ओपन करने वाले हैं। ईशान किशन ने लास्ट के लास्ट मैच में फ्लॉप रहा, उससे पहले अठतीस अट्ठावन रन की पारी, रोहित शर्मा चौवालीस अट्ठाईस बीस की रहे हैं। बाकी एक में तरतालीस रन है, तरतालीस का एवरेज है इस हेड टू हेड में जब ये गुजरात के खिलाफ खेला है। और इन्होंने भी एक में पैंतालीस करा है हेड टू हेड में। ईशान किशन ने भी, ग्रीन ने अभी तक खेला नहीं है, ना ही लास्ट सीजन खेला और वेन्यू पे भी नहीं खेला है, ना ही हेड टू हेड में खेला है। तो ग्रीन लास्ट के दो मैचेस में दो लगातार फिफ्टी करा है।
अगर आप गिल अपना ग्रीन का परफॉर्मेंस मेरे से सुनोगे, ध्यान से सुनिए, देखो चार ओवर कर रहा है, नंबर थ्री बैट कर रहा है, लेकिन मैं इनको सी नहीं बनाऊंगा। अब उसके पीछे का लॉजिक क्या है इनका 250 करना, या तो ये बैटिंग से फ्लॉप जाएगा या फिर बॉलिंग से फ्लॉप जाएगा, या फिर दोनों से फ्लॉप जा सकता है, या फिर दोनों में वंस अगेन परफॉर्म कर सकता है। आपका ओपोनेंट अगर आप two member, three member, ten member, four member खेल रहे हो तो आपका ओपोनेंट ग्रीन को सी लेकर आएगा, लेकिन मैं ग्रीन को कैप्टन नहीं बनाऊंगा। ये मेरा पर्सनली रिस्क है। अगर आपको सेफ खेलना है तो आप ग्रीन को कैप्टन बनाइए, बाद में मुझे ब्लेम करने की कोई ज़रूरत नहीं है अगर परफॉर्म कर जाता है तो। लेकिन मेरे कुछ फंडे हैं टीम बनाने के, जीरो वाले को मैं सी बनाता हूँ, दो फिफ्टी वाले को मैं सी वी सी नहीं बनाता हूँ, भले भी कोई भी खिलाड़ी हो, और चार विकेट वाले को मैं टीम से ड्रॉप करता हूँ। ये मेरे खुद के लॉजिक हैं, किसी की कॉपी हम करते नहीं हैं, ये खुद के हमारे फंडे हैं। सूर्य कुमार यादव ने एक ही मैच खेले, एक में तेरह रन है। लास्ट के तीन मैचेस की बात करें सत्तावन सात तरतालीस करे हैं। टिम डेविड पच्चीस not out, उससे पहले सोलह चौबीस not out, एक पैंतालीस not out इनके खिलाफ जब ये खेला था। तिलक वर्मा तीन सैंतीस तीस करे हैं। तिलक वर्मा का बैटिंग ऑर्डर हेड ऊपर होता रहता है और जब से ग्रीन नंबर थ्री पे आ रहा है तिलक वर्मा और भी ज़्यादा डिमोटिवेट डिमोट हो रहा है बैटिंग में। ऋतिक शौकीन लास्ट के तीन मैच में दो ही विकेट मिला, एक में इक्कीस रन है, हेड टू हेड में वेन्यू पे खेला नहीं। अर्जुन तेंदुलकर का भी कुछ खास भरोसा रहा नहीं है। बाकी नीचे कोई भी इतना अच्छा खिलाड़ी नहीं है। पीयूष चावला लास्ट के तीन मैच में पाँच विकेट ले चुका है। बाकी जोफ्रा आर्चर लास्ट के तीन मैच में एक ही विकेट मिला है। जेसन वेंड्रोफ को लास्ट के तीन मैचेस में छः विकेट मिला। अच्छा खिलाड़ी है जेसन वेंड्रोफ भी, ठीक है। बात करें स्टार्टिंग ओवर की तो अर्जुन तेंदुलकर स्टार्टिंग में डालेगा कैमरून ग्रीन के साथ, उसके बाद जोफ्रा और जेसन वेंड्रोफ ये सब डेथ में डालने वाले हैं। तो गाइस वो आठ खिलाड़ी जो कॉमन रहेंगे जिसको हम निकालेंगे नहीं अपने स्मॉल लीग की टीम में, ग्रैंड लीग में कुछ भी कर सकते हैं लेकिन स्मॉल लीग में नहीं निकालेंगे अगर आप two member, three member, ten member खेल रहे हो। पहला खिलाड़ी रहेगा हार्दिक पांड्या जिसको हर एक ओपनर लेकर आएगा, दूसरा खिलाड़ी रहेगा राशिद खान, तीसरा शम्मी, चौथा गिल। ये चार खिलाड़ी गुजरात के, बाकी चार खिलाड़ी रोहित शर्मा, यादव, ईशान किशन और कैमरून ग्रीन। ये आठ प्लेयर ऐसे हैं जिनको आपका ओपनर लेकर आएगा ही आएगा अपनी टीम में। तो हम सिर्फ तीन प्लेयर पे रिस्क लेंगे और सी वी सी पे प्ले रिस्क लेने वाले हैं, ठीक है। तो ये कॉमन खिलाड़ी आपको बता दिए। बात करें टॉप थ्री ग्रैंड कैप्टन की तो ईशान किशन है, रिद्धिमान साहा है, मोहित शर्मा है। ये तीन खिलाड़ी ऐसे हैं जिनको लोग टीम में तो लेंगे, मोहित शर्मा को शायद ड्रॉप करेंगे लेकिन सीवीसी कोई नहीं बनाएगा। आपको मैं पर्सनली सलाह दूंगा कि आप सीवीसी बना सकते हो ईशान किशन को, सीवीसी बना सकते हो रिद्धिमान साहा को, मोहित शर्मा को, क्योंकि तीनों ही लड़के परफॉर्म करने की काबिलियत रखते हैं। ईशान किशन के ईशान किशन ने अगर मोहम्मद शमी का स्पेल खेल लिया तो काफ़ी इंपॉर्टेंट रहेगा, ईशान किशन परफॉर्म कर जाएगा। रिद्धिमान साहा के सामने उतना एक्सपीरियंस गेंदबाज नहीं होगा। अगर जोफ्रा नहीं आता है स्टार्टिंग में ओवर करने तो अर्जुन तेंदुलकर आएंगे, जेसन वेंड्रोफ आएंगे, उनको अच्छे से खेलेगा। बाकी मोहित शर्मा का रिकॉर्ड काफ़ी अच्छा है और मोहित शर्मा 16 मैचेस में काफ़ी तगड़ी विकेटें ले चुका है, तो हो सकता है परफॉर्म करे और हो सकता है आज मोहित शर्मा को चार ओवर का स्पेल भी मिले।
हालांकि लास्ट मैच में काफ़ी बढ़िया गेंदबाजी करवाई थी, इतना अच्छा तजर्बेकार खिलाड़ी है। बात करें सेफ की तो उसमें रोहित शर्मा, शुभम गिल है, कैमरून ग्रीन है और हार्दिक पांड्या। आप रोहित शर्मा को भी यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो ये सब जो है सेफ में रहेंगे। ग्रीन को पूरी दुनिया बनाएगी सी, उसका रीजन है नंबर थ्री पे बैट कर रहे हैं, कोटे के चार ओवर कंफर्म कर रहे हैं। आप भी बना सकते हो नो डाउट, क्योंकि देखो मैं गिल को बनाऊंगा, अगर गिल को एक गेंद लगेगी आउट होने में, अगर गिल आउट हो जाता है तो उसके बाद वो परफॉर्म नहीं कर पाएगा, क्योंकि इनके पास एक मौका रहेगा ग्रीन के पास। बैटिंग से फ्लॉप होता है तो बॉलिंग से परफॉर्मेंस कर सकता है, बॉलिंग से फ्लॉप होता है तो बैटिंग से परफॉर्मेंस कर सकता है कैमरून ग्रीन। लेकिन मैं सी नहीं बनाऊंगा, भले ही मेरी टीम खराब हो जाए, ठीक है। मेरे कुछ रूल्स रेगुलेशन है टीम बनाने के। तो चलिए गाइस अब हम टीम बनाते हैं, क्या हमारा टीम रहेगा। और टीम दिखाने से पहले मेरी आप सभी से रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करें, शेयर करें अपने दोस्तों के साथ। तो सबसे पहले हम क्रिएट टीम पे क्लिक करते हैं और टीम बनाते हैं। देखो गुजरात के फेवर में मैं टीम बनाऊंगा, मुझे लग रहा है गुजरात की टीम ये मैच विन कर जाएगी, ठीक है। फिलहाल के लिए मैं रिद्धिमान साहा, ईशान किशन दोनों को टीम में लेने वाला हूँ। दोनों टॉप ऑर्डर के बैट्समैन हैं, दोनों ओपन करेंगे, दोनों ही अटैकिंग नेचर के प्लेयर हैं। रिद्धिमान साहा को जितना उसका नाम कम है ना रिद्धिमान साहा के ईशान किशन के सामने, लेकिन उतने अच्छा टेक्निकली स्ट्रॉन्ग बैट्समैन है रिद्धिमान साहा। तो इसलिए मैं दोनों को लेने वाला हूँ। और दोनों का सिलेक्शन अगर आप देखोगे ठीक ठाक है, मुझे लगता है आपका ओपोनेंट दोनों को ही लेकर आएगा। एक पे रिस्क ले सकते हैं लोग काफ़ी, जो रिस्क लेंगे ज़्यादातर वो रिद्धिमान साहा पे ही रिस्क ले सकते हैं, लेकिन मैं दोनों को अपनी टीम में रखा है। बात करेंगे इस बैट्समैन की, तो बैट्समैन में गिल रहेगा मेरी टीम में, रोहित शर्मा, सूर्य कुमार यादव, ये मेरी टीम में कंफर्म रहेगा। बाकी ऑप्शन की बात करें तो ऑप्शन यहाँ पे डेविड मिलर आप इनको ले सकते हो, तिलक वर्मा को रख सकते हो, लेकिन वही है कि तिलक वर्मा का बैटिंग ऑर्डर नीचे हो गया है क्योंकि ग्रीन अच्छा खेल रहा है तो ग्रीन को टीम नंबर थ्री पे भेज रही है, ठीक है। तो आप ग्रीन को अपने यहाँ पे तिलक वर्मा को ले सकते हो। अगर बैटिंग इनकी ऊपर से उठ जाते हैं दो तीन प्लेयर तो यहाँ पर टिम डेविड के चांस अच्छे खासे रहेंगे बैटिंग आने के, और तिलक वर्मा के भी चांसेस रहेंगे बैटिंग आने के। बाकी राहुल तेवतिया को पता नहीं लोग इनको ये खिला क्यों रहे हैं, बस हिटिंग करवा रहे हैं, नीचे से आ रहे हैं कभी कभी, बाकी नीचे और कोई उतना अच्छा खिलाड़ी नहीं है। बात करेंगे इस ऑलराउंडर की, तो ऑलराउंडर में हमें देखो ज़्यादा सोचना नहीं है, हार्दिक पांड्या ग्रीन को लेना है। ग्रीन को हम टीम में तो लेंगे, लेकिन सीवीसी मैं नहीं बनाऊंगा, आप बना लो, बाद में मुझे मत ब्लेम करना कि भैया आपने ड्रॉप करा है, क्योंकि मैं सीवीसी सिर्फ दो फिफ्टी लगातार मारी है, यही रीज़न है इनको सीवीसी में नहीं बनाऊंगा। भले मुझे पता है कि बैटिंग से फ्लॉप होगा, बॉलिंग से दो तीन विकेट ले लेगा, सब जानता हूं मैं, लेकिन फिर भी मेरा पर्सनल रिस्क जो है मैं उसको कभी छोड़ नहीं सकता। बात करें बॉलिंग की, तो बॉलिंग में राशिद खान, मोहम्मद शमी और पीयूष चावला लगातार विकेटें ले रहे हैं, और यहाँ पे मैं अपनी टीम में मोहित शर्मा को लूँगा। आप ऑप्शन देखिए, ऑप्शन यहाँ पे जोफ्रा है, आप इनको ले सकते हो। अलजारी का चांस थोड़ा मुझे कम लग रहा है क्योंकि नूर अहमद ने काफ़ी अच्छी गेंदबाजी करवाई है। आप जेसन बेंट्रॉफ को ट्राई कर सकते हो। बाकी तेंदुलकर भी ठीक ठाक ऑप्शन आपके लिए हो सकता है कि आप दो तीन विकेटें निकाल लें, लेकिन तेंदुलकर का खेलने का चांस तो फिर से वंस अगेन है, लेकिन काफ़ी एक्सपेंसिव गया था लास्ट मैच में, तो हो सकता है फिर से खेले। बाकी आप ड्रॉप कर सकते हो, कुछ भी कर सकते हो, आपके ऊपर है, ठीक है।
तो गाइस मैंने फिलहाल के लिए फाइनल टीम अपना बनाया हुआ है, ये सिर्फ आपको दिखाने के लिए था थोड़ा। अब आपको अपना फाइनल टीम मैं दिखा देता हूँ क्या मेरा टीम रहेगा। तो अगर टीम नंबर वन की बात करें तो मैं गिल को सी बनाऊंगा। अब गिल को सी बनाने के पीछे लॉजिक क्या है, सामने बॉलिंग कमज़ोर है, जोफ्रा को अगर छोड़ दें बाकी कोई उतना अच्छा खिलाड़ी नहीं है, कोई उतना अच्छा बॉलर नहीं जो इसको आउट कर दे। गिल बड़ा प्लेयर है और इस मैदान पे गिल का काफ़ी अच्छा रिकॉर्ड है, ये मत भूलिए। और दूसरा रीज़न ये है कि गिल लास्ट मैच में जीरो पर आउट हुआ है, इसलिए मैं गिल को सी बनाऊंगा। वाइस कैप्टन मेरा रहेगा हार्दिक पांड्या, थोड़ा सेफ्टी के लिए हार्दिक को बना रहा हूँ, नहीं तो मेरा बहुत मन था कि मैं ईशान किशन को वीसी करूँ। बाकी मैं ग्रीन को सी वी सी नहीं बना रहा हूँ, ये मेरा पर्सनली रिस्क है। उसके पीछे के उसके पीछे भी एक लॉजिक है। दो फिफ्टी लगातार करी है, हालांकि चार ओवर कर रहा है, नंबर थ्री पे बैट कर रहा है, परफॉर्म करने के चांस सौ परसेंट रहेंगे, लेकिन फिर भी मैं अपने पैर पे कुल्हाड़ी मार के रिस्क ले रहा हूँ, समझ रहे हो। इसलिए मैं आपको बोलूँगा कि आप मेरा स्मॉल लीग का टीम बिल्कुल कॉपी मत करें, आप मेरा ग्रैंड लीग का टीम यूज़ कर सकते हो, ठीक है, क्योंकि मैं पर्सनली रिस्क ले रहा हूँ। देखो रिस्क अगर काम कर गया ना तो फिर मैं one sided ultra clean sweep कर जाऊँगा, ये बात याद रखिएगा। क्योंकि मैं यहाँ पर जोफ्रा को भी नहीं ले रहा हूँ। हैदरा अपना गुजरात की टीम पहले बॉलिंग करेगी तो मैं ज़्यादा चांसेस है कि मैं सेम इसी टीम से खेलूँगा, क्योंकि फिर मुझे मोहम्मद शमी, मोहित शर्मा जो है डेथ में गेंदबाजी करके भी देने वाले हैं, ठीक है। अब फिलहाल के लिए मेरा ये टीम है, इसी टीम से प्ले करूँगा। बाकी कुछ भी चेंजेस करने का मन है तो आप चेंजेस करें। देखो चेंजेस क्या करना है, आप यहाँ पे मोहित शर्मा की जगह जोफ्रा ले लीजिए और ग्रीन को कर दीजिए सी, बस ये दो चेंज आपको करने हैं। कौन से चेंज? मोहित शर्मा की जगह जोफ्रा आर्चर और कैप्टन ग्रीन को करना है, अगर आप सेफ खेलने वाले खिलाड़ी हो तो। तो फिलहाल के लिए मेरा स्मॉल लीग का टीम है, ये ध्यान दें स्मॉल लीग का टीम है, टू मेंबर का, थ्री मेंबर का, टेन मेंबर का, सेम ये टीम है। Hardik vice captain, captain Gill, Gill को सी बनाया है, सिर्फ लास्ट मैच में जीरो पर आउट हुआ है, यही रीज़न है। बात करें टीम नंबर टू की, जो ग्रैंड लीग का टीम है, इसमें अगर आप देखोगे इसमें भी सेम वही पांच खिलाड़ी हैं ऊपर वाले, बस इसमें मैंने रिस्क लिया, मैंने यहाँ पे मोहित शर्मा को फिर से लिया, मैंने शम्मी को ड्रॉप करा, इसलिए मैंने रोहित को सी बनाया है, क्योंकि शम्मी रोहित के सामने गेंदबाजी करेगा। अगर शम्मी रोहित को टिक, मतलब रोहित शम्मी को टिक कर खेल लेता है तो बड़ी पारी खेल सकता है। रोहित कैप्टन है, वाइस कैप्टन हार्दिक पांड्या। ये ग्रैंड लीग का टीम है, टीम नंबर टू, इसमें मोहित शर्मा है, जोफ्रा है, इसमें राशिद है, पीयूष चावला है। अगर मान लो हमारा टीम वन फ्लो फ्लो होता है तो टीम वन टू चलने के चांस अच्छे खासे रहेंगे। ये मेरा ग्रैंड लीग का टीम है जिसके साथ आपने मिनी ग्रैंड लीग खेलना है, ठीक है। तो दोनों टीम्स गाइस आपको मैंने दे दिया। Team number one small league का है, कैप्टन पे रिस्क है, कैप्टन चेंज करके ग्रीन को कर सकते हो। बाकी टीम नंबर टू पे रोहित शर्मा कैप्टन है, इसको आप सेम टू सेम लगा सकते हो, सेम टीम कॉपी कर सकते हो। टीम टू, टीम वन में अपने हिसाब से देख लेना भाई, क्योंकि उसमें काफ़ी बड़ा मैंने रिस्क लिया है ग्रीन को सी ना बना के, बहुत बड़ा रिस्क है, बता रहा हूँ, ये बार बार आपको इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि आप कॉपी करते हो, आप कुछ नहीं करते, तो थोड़ा कॉपी करना बंद कीजिएगा। चलो मिलते हैं नेक्स्ट मैच में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, धन्यवाद।